पाठ सत्रह, पत्र लेखन, letter writing. पत्र लिखना एक कला है। सही ढंग से लिखा गया पत्र पाठक के हृदय पर अच्छा प्रभाव छोड़ता है। पत्र विचारों के आदान प्रदान का एक श्रेष्ठ माध्यम है। पत्र लिखते समय निम्नलिखित बातों पर ध्यान देना चाहिए। क, पत्र की भाषा स्पष्ट एवं सहज होनी चाहिए। ख, पत्र संक्षिप्त होना चाहिए। ग, पत्र की भाषा शिष्टतापूर्ण होनी चाहिए। घ, पत्र लिखते समय नए विचारों को नए पैराग्राफ अनुच्छेद से प्रारंभ करना चाहिए। न, पत्र उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए। च, पत्र में विराम चिन्हों पर समुचित ध्यान दिया जाना चाहिए। पत्रों के प्रकार, टाइप्स ऑफ लेटर्स। मुख्य रूप से पत्रों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है। एक, औपचारिक पत्र, फॉर्मल letter. दो, अनौपचारिक पत्र, इनफॉर्मल letter. एक, औपचारिक पत्र। जिन लोगों से हमारा निजी संबंध नहीं होता है उन्हें लिखे जाने वाले पत्रों को औपचारिक पत्र कहते हैं। इस प्रकार के पत्रों में औपचारिकता का विषय महत्व होता है। कार्यालयों, समाचार पत्रों के संपादकों, व्यावसायिक प्रतिष्ठानों आदि को इस प्रकार के पत्र लिखे जाते हैं। दो, अनौपचारिक पत्र। जिन लोगों से हमारा व्यक्तिगत संबंध होता है उन्हें लिखे जाने वाले पत्रों को अनौपचारिक पत्र कहते हैं। इस प्रकार के पत्रों में औपचारिकता का अधिक महत्व नहीं होता है। इस प्रकार के पत्र संबंधियों तथा मित्रों को लिखे जाते हैं। औपचारिक पत्र। एक, अवकाश के लिए प्रधानाचार्य को पत्र। 503/12, आदर्श नगर, लखनऊ। सेवा में प्रधानाचार्य, आदर्श विद्यालय, इंदिरा नगर, लखनऊ। विषय, अवकाश हेतु निवेदन। महोदया, सविनय निवेदन है कि दिनांक 16/1/2013 को मेरे बड़े भाई का विवाह संस्कार हमारे गृह जनपद गोरखपुर में संपन्न होगा। अतः इस विवाह समारोह में सम्मिलित होने हेतु मुझे दिनांक 14/1/2013 से 18/1/2013 तक 5 दिन का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें।
आपकी महान कृपा होगी। आपका आज्ञाकारी शिष्य विपुल श्रीवास्तव, कक्षा पाँच अ, दिनांक दो एक दो हजार तेरह। दो, शुल्क मुक्ति हेतु प्रधानाचार्य को पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, आदर्श शिक्षा निकेतन, इंदिरा नगर, लखनऊ। विषय शुल्क मुक्ति हेतु प्रार्थना पत्र। महोदया, सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा पाँच अ का छात्र हूँ। पिछले वर्ष मैंने अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। मेरे पिताजी एक प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक हैं। उनकी मासिक आय पैंतीस सौ रुपये मात्र है। इतनी कम आय में परिवार का भरण पोषण, हम दो भाई बहनों की पढ़ाई आदि के खर्चों की पूर्ति बड़ी कठिनाई से हो पाती है। अतः मेरे भविष्य को ध्यान में रखते हुए मुझे शुल्क मुक्ति प्रदान करने की कृपा करें। मैं सदैव आपका आभारी रहूँगा। आपका आज्ञाकारी शिष्य दिव्यम सिंह, कक्षा पाँच अ, दिनांक बारह दो दो हजार तेरह। तीन, कक्षा में खराब पंखा ठीक कराने हेतु प्रधानाचार्य को पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, बाल शिक्षा निकेतन, विकास नगर, लखनऊ। विषय कक्षा में खराब पंखा ठीक कराने के संबंध में। महोदया, सविनय निवेदन है कि हमारी कक्षा का एक पंखा दस दिनों से खराब है, जिसके कारण हम छात्रों को काफी परेशानी हो रही है। अतः निवेदन है कि हमारी कक्षा के खराब पंखे को ठीक कराने की कृपा करें। आपका आज्ञाकारी शिष्य राजेश खरे, कक्षा मॉनिटर, कक्षा पाँच अ, दिनांक आठ एक दो हजार तेरह। चार, मैत्रीपूर्ण खो खो मैच की अनुमति हेतु प्रधानाचार्य को पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, आदर्श विद्यालय, कैंट रोड, गोरखपुर। विषय मैत्रीपूर्ण खो खो मैच हेतु अनुमति के संबंध में। महोदया, सविनय निवेदन है कि कक्षा पाँच अ के बच्चे कक्षा पाँच ब के बच्चों के साथ दिनांक पंद्रह दो दो हजार तेरह को पांचवें कालांश में मैत्रीपूर्ण खो खो मैच खेलना चाहते हैं। अतः इस मैत्रीपूर्ण खो खो मैच खेलने की अनुमति प्रदान करने तथा क्रीड़ा अध्यापिका को निर्णायक की भूमिका का दायित्व सौंपने की कृपा करें।
आपके आज्ञाकारी शिष्य विपुल सिंह तथा अंशुल मिश्र, कक्षा मॉनिटर, कक्षा पाँच अ एवं ब, दिनांक दस दो दो हजार तेरह। अनौपचारिक पत्र। पाँच, छात्रावास से पिताजी को पत्र। नेहरू छात्रावास, कैंट रोड, देहरादून, दिनांक ग्यारह दो दो हजार तेरह। पूज्य पिताजी, सादर चरण स्पर्श। मैं यहाँ सकुशल हूँ। आप सबकी कुशलता की कामना करता हूँ। आपका पत्र मुझे कल प्राप्त हुआ, जिसे पढ़कर हार्दिक प्रसन्नता हुई। मैं जानता हूँ कि आपको मुझसे बड़ी आशाएं हैं। मैं आपकी आशाओं को पूरा करने हेतु पूर्ण प्रयत्न कर रहा हूँ। अर्धवार्षिक परीक्षा में कक्षा में मेरा प्रथम स्थान था। आपके आशीर्वाद से कुशल अध्यापकों का मार्गदर्शन मुझे मिल रहा है। मुझे किसी बात की कोई परेशानी नहीं है। माताजी को प्रणाम तथा शिवांगी को आशीर्वाद। आपका पुत्र अरुण सिंह। छह, अपने नए विद्यालय के संबंध में मित्र को पत्र। पैंतीस बटा अठारह, राजाजीपुरम, लखनऊ, दिनांक बारह दो दो हजार तेरह। प्रिय आलोक, नमस्ते। तुम्हारा पत्र प्राप्त हुआ, जिसे पढ़कर हार्दिक प्रसन्नता हुई। मुझे पत्र लिखने में कुछ विलंब हुआ, क्योंकि मैं चाहता था कि मैं पहले अपने नए विद्यालय में प्रवेश ले लूं, फिर मैं तुम्हें पत्र लिखूं। सौभाग्य से मुझे दयानंद विद्यालय में प्रवेश मिल गया है। विद्यालय का भव्य भवन, यहाँ का अनुशासन, अच्छा पुस्तकालय, अध्यापकों का मधुर व्यवहार आदि सभी चीजें आकर्षित करने वाली हैं। मुझे यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है। चाचा जी, चाची जी को प्रणाम तथा अनुपम को प्यार। तुम्हारा अभिन्न मित्र राजेश। सात, अपने मित्र को परीक्षा में प्रथम आने पर बधाई देते हुए पत्र। अट्ठाईस बटा तीस, शक्तिनगर, दिल्ली, दिनांक 28 फरवरी 2013। प्रिय राकेश, सप्रेम नमस्कार। तुम्हारे पिताजी से यह जानकर अत्यंत खुशी हुई कि इस बार भी तुम कक्षा में प्रथम आए हो और इस बार तुम्हारे अंक पिछली कक्षा से भी अधिक हैं। लगता है तुम्हारी रुचि पढ़ाई में और भी अधिक बढ़ गई है। इसी तरह यदि तुम मेहनत करते रहे तो अगली कक्षाओं में भी प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होते रहोगे। मेरी तुम्हें एक सलाह है कि विद्यालय से मिलने वाली विशिष्ट छात्रवृत्ति पाने के लिए कुछ और अधिक परिश्रम करो। मुझे विश्वास है कि तुम इस प्रयास में अवश्य सफल होगे। मेरी हार्दिक शुभकामनाएं तुम्हारे साथ हैं। तुम्हारा अभिन्न मित्र रवि सक्सेना।
आठ, परीक्षा में असफल होने वाली छोटी बहन को सांत्वना पत्र। छात्रावास, सालवान पब्लिक स्कूल, नई दिल्ली, दिनांक 25 मई 2013। प्रिय सुगंधा, प्यार, तुम्हारा पत्र मिला। यह जानकर बहुत दुख हुआ कि तुम इस वर्ष परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं कर पाई। सुगंधा, इसमें निराश होने की कोई बात नहीं है। यह सभी जानते हैं कि पिछले एक साल से तुम्हारा स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा है। बार बार बुखार आता है और उसका कोई निदान नहीं हो पा रहा। ऐसे में पढ़ाई में ध्यान देना असंभव सा हो जाता है। तुमने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया है, इसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं है। अनुत्तीर्ण होने के कारण दुखी न होना। सुगंधा, मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि वह जल्द ही तुम्हारा स्वास्थ्य ठीक कर दें। मुझे पूर्ण विश्वास है कि तुम्हारा स्वास्थ्य ठीक होने पर तुम पढ़ाई में फिर से जुट जाओगी और परीक्षा में प्रथम श्रेणी प्राप्त करोगी। तुम्हारा अभिन्न भाई दिनेश।